आज के टाइम पे फ़ोन के अंदर काफ़ी सारे एप्लीकेशंस होते हैं एंड उन सारे एप्लीकेशंस के अंदर अलग अलग आईडी अलग अलग पासवर्ड, तो सभी को एक साथ मैनेज करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला गूगल का खुद का पासवर्ड मैनेजर एंड दूसरा सैमसंग का पास। इन दोनों में सबसे अच्छा कौन है एंड दोनों के अंदर क्या कुछ प्रॉज है, क्या कुछ कॉन्स है, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर लॉग इन करते हो, वहां पे एक आपको ऑप्शन देखने को मिलता है सेव पासवर्ड। अगर आप उस सेव वाले बटन के ऊपर टैप कर देते हो तब इस केस में गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर आपका वो पासवर्ड सेव होकर रह जाता है, आपने जो भी जीमेल आईडी से लॉगिन किया हुआ है। एंड नेक्स्ट टाइम अगर आप लॉग आउट कर देते हो, फिर से लॉगिन करते हो, तो उस टाइम पे आपको एक की का सिंबल मिलता है जिसे टैप करते ही automatically ID and password paste हो जाता है एंड डायरेक्टली आप लॉग इन कर पाओगे। लेकिन सैमसंग की फोन में ये जो Samsung Pass है, इसे तो सबसे पहले आपको एक्टिवेट करना होगा। इसका या तो आप ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो जो कि सारे सैमसंग के फोन्स में आपको बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाएगा। अदरवाइज आपकी फोन की सेटिंग्स को ओपन करके फिर जनरल मैनेजमेंट, फिर आपको password, passkeys and autofill करके ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर टैप करते ही आपको Samsung Pass देखने को मिल जाएगा। Now Samsung Pass को जैसे आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे, आपके पास एक वैलिड सैमसंग आईडी होना चाहिए, उसी से आपको लॉग इन करना होगा। Then आप इसके अंदर आ जाओगे एंड अगर आपने कोई भी पासवर्ड वगैरह सेव करके रखते हो, नेक्स्ट टाइम जब भी आप सेम गूगल पासवर्ड मैनेजर की तरह कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर आओगे, यहाँ पर ही आपको आपका आईडी पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपका फिंगरप्रिंट या फिर फेस आईडी देना है एंड आप ऑटोमेटिकली पेस्ट करके उस अकाउंट पे या फिर उस एप्लीकेशन के अंदर लॉग इन कर पाओगे। ना गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर एक बेनिफिट हमें देखने को मिलता है, अगर आप सेम आईडी से अपने कंप्यूटर में एंड फोन पे लॉग इन करते हो तो दोनों ही जगह पे आपको पासवर्ड वो सेव होता हुआ नजर आएगा। एंड अगर आप पीसी से लॉग इन करते हो उस वेबसाइट में तब भी आप डायरेक्टली पेस्ट कर पाओगे। बट इस केस में सैमसंग एम पास सिर्फ आपकी फोन के अंदर ही चलेगा। नाउ इसी जगह पे प्रॉज होने के साथ साथ ये एक कॉन्स भी है। सपोज अगर आपका मेल आईडी का भी हैक वगैरह हो जाता है तो उस केस में हैकर के पास आपके अकाउंट जो भी आपने सेव करके रखा है वो सारा सब कुछ अकाउंट का एक्सेस उसके पास फिर चला जाएगा। तो इसी के कारण देखा जाए तो Samsung Pass टेक्निकली थोड़ा सा सिक्योर भी है, क्योंकि ये नॉक सिक्योरिटी के साथ टाई अप होता है और ये जो भी आपका आईडी पासवर्ड है ये क्लाउड पे सेव वगैरह नहीं होता है, ये आपकी फ़ोन के अंदर ही सेव होता है।
लेकिन अगर आप चाहो तो सैमसंग क्लाउड के साथ या फिर सैमसंग अकाउंट के साथ पासवर्ड्स को सिंक करके भी रख सकते हो। ये ऑप्शन आपको मिलता है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे आप नहीं भी कर सकते हो।
और Samsung Pass में सिर्फ पासवर्ड आप सेव नहीं कर सकते हो, इसके अलावा आप कोई भी क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड का नंबर्स हो गया, आपकी एड्रेसेस हो गया, कोई अगर इंपॉर्टेंट चीज़ आप अपने फ़ोन में लिख के रखना चाहते हो तब भी आप ये चीज़ कर पाओगे। लेकिन अभी गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर एक बहुत ही अच्छा फीचर आ चुका है। आप गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर जितने भी पासवर्ड्स है उसे आप एनक्रिप्ट करके रख सकते हो। ये सेटिंग आपको गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। सिंपली वेरीफाई कर लेना है एंड एनक्रिप्शन को ऑन कर देना है। और बाकी Samsung Pass के अंदर एक और आप टू स्टेप वेरिफिकेशन लगा सकते हो। और एक और डिफरेंस है, अगर आप गूगल पासवर्ड मैनेजर के अंदर जाते हो सेटिंग्स के अंदर, तो आपने किस किस पासवर्ड को सेव किया होगा वो सब कुछ लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप पासवर्ड को देखना चाहते हो तो उस केस में आपको फिंगरप्रिंट या फिर पिन लगा के तभी आप व्यू कर सकते हो। बट सैमसंग की पास के अंदर एंटर करते ही आपको तो सबसे पहले या तो फेस आईडी या फिर फिंगरप्रिंट देना होगा, तभी आप पासवर्ड को देख सकते हो। बाकी मैं तो दोनों ही इस्तेमाल करता हूँ, वैसे आप कौन सा इस्तेमाल करते हो, Samsung Pass या फिर गूगल का पासवर्ड मैनेजर? कमेंट करके जरूर बताना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना।